अगला नंबर का सवाल जो है ख वाला ध्यान दीजिए कि दो संख्याओं के वर्गों का अंतर देखिए यहाँ पे कितना दिया है कि 180 है, तो छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, तो दो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस प्रकार के सवाल को बहुत सिंपल तरीका से लगा सकते हैं, तो बस यहाँ पे ध्यान दीजिए कि इस प्रकार से जब भी सवाल आपको लगाना होगा तो यहाँ पे मान लीजिएगा माना, ठीक है, यहाँ माना मान लेंगे और यहाँ पे क्या मानेंगे, देखिए छोटी संख्या का वर्ग बड़ी संख्या का आठ गुना है, यहाँ पे छोटी संख्या मान लीजिएगा क्रम से कि छोटी संख्या यक्स मान लीजिएगा और बड़ी संख्या क्या मान लीजिएगा आप, वाई, बड़ी संख्या को मान लीजिएगा वाई, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कीजिएगा, लिखिएगा प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, ठीक है। प्रश्नानुसार लिखने के बाद देखिए अब यहाँ से देखिए पहला वाक्य में एक समीकरण आपका बनेगा, यहाँ से लेके यहाँ तक दो संख्याओं के वर्गों का अंतर, अंतर मतलब होता है घटाना। देखिए जब भी घटाएंगे तो बड़ी संख्या में से ही छोटी संख्या घटाया जाता है और यहाँ पे लिखा है वर्ग, यानी कि देखिए बड़ी संख्या का वर्ग करेंगे और छोटी संख्या का वर्ग करेंगे और इसमें से बड़ी संख्या में से छोटी संख्या घटाएंगे, इसलिए अंतर मतलब होता है घटाना। जब इन दोनों का आपस में घटाएंगे तो ये 180 के बराबर होगा और इसे समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा। अब इसके बाद देखिए यहाँ तक एक समीकरण बन गया। अब आगे के जब यहाँ से देखेंगे तो अगला समीकरण यहाँ से बनता है, तो यहाँ लिखेंगे पुनः प्रश्नानुसार, पुनः प्रश्नानुसार, ठीक है। पुनः प्रश्नानुसार में देखिए अब यहाँ से एक समीकरण और बनेगा कि छोटी संख्या का वर्ग, तो छोटी संख्या यक्स है तो यक्स का वर्ग जो होगा बराबर होगा किसके, बड़ी संख्या के आठ गुने के बराबर है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, बड़ी संख्या वाई है, इसमें आठ का गुणा कर देंगे, गुना मतलब गुणा, यहाँ पे यक्स स्क्वायर बराबर कितना हो जाएगा, आठ वाई हो जाएगा और ये समीकरण नंबर आप इसको दो मान लीजिएगा, ठीक है। अब क्या करना है कि यक्स स्क्वायर का मान देखिए समीकरण एक में देखिए कि यक्स स्क्वायर, यानी कि यक्स स्क्वायर के जगह पे आप आठ वाई रखना है। यहाँ पे लिखिएगा समीकरण, जैसे लगा रहे हैं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में आप लगाइएगा ना, समीकरण एक में यक्स स्क्वायर बराबर आठ वाई रखने पर, रखने पर, ठीक है। अब देखिए आपका क्या है समीकरण के y square minus x square बराबर एक सौ अस्सी, ये समीकरण नंबर आपका एक है। देखिए y square minus x square, देखिए यक्स स्क्वायर की जगह कितना रखना, आठ वाई, तो आठ वाई रख लीजिए बराबर एक सौ अस्सी। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा आपका कि वाई स्क्वायर माइनस आठ वाई, इसको इधर पक्षांतर करना माइनस एक सौ अस्सी हो जाएगा और बराबर जीरो सा, ठीक है। अब इसका गुणाखंड कर लीजिए, तो एक सौ अस्सी का इधर गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ अस्सी होगा। इसको दो ऐसे बराबर भाग में तोड़िए कि जिसका गुणा करें तो एक सौ अस्सी आए, जोड़ने घटाने आठ आना चाहिए। देखिए अट्ठारह का दस में, यानी अट्ठारह के दस में करेंगे तो एक सौ अस्सी, अट्ठारह में से दस घटाएंगे तो आठ वाई हो जाएगा।
तो वाई स्क्वायर माइनस कोष्ट में अट्ठारह माइनस दस करेंगे और यहाँ पे वाई कर लीजिए माइनस एक सौ अस्सी कर लीजिए बराबर जीरो। यहाँ से हो जाएगा वाई स्क्वायर माइनस यहाँ पे अट्ठारह वाई हो जाएगा। देखिए कोष्टे के बाद माइनस का चिन्ह होता है तो अंदर का चिन्ह ये बदल के बदल के रखते हैं, ये माइनस है तो ये माइनस है तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे प्लस हो जाएगा, दस का वाई में होगा दस वाई हो जाएगा, माइनस एक सौ अस्सी बराबर जीरो। अब देखिए इन दोनों में देखेंगे तो आपका कॉमन क्या है, वाई है, तो यहाँ पे बचेगा वाई माइनस अट्ठारह। यहाँ से देखेंगे तो आपका क्या कॉमन, दस कॉमन है, तो यहाँ पे वाई माइनस एक सौ मतलब दस कॉमन ले, ले लेंगे तो सिर्फ अट्ठारह बचेगा बराबर जीरो। इन दोनों में देखिए वाई माइनस अट्ठारह यहाँ पे भी है, वाई माइनस अट्ठारह यहाँ पे भी है, तो दोनों में आपका वाई माइनस अट्ठारह कॉमन है। तो यहाँ से बचेगा कितना, वाई बचेगा प्लस दस बचेगा बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे वाई माइनस अट्ठारह बराबर एक लाख जीरो रखेंगे तो वाई का मान कितना हो जाएगा, एक अट्ठारह होगा। फिर वाई प्लस दस बराबर जीरो रखेंगे तो वाई का मान कितना हो जाएगा, माइनस दस हो जाएगा। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, एक चीज़ यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, क्या ध्यान देना है कि आपको माइनस वाला छोड़ना रहता है, प्लस वाला लेके चलना रहता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी बड़ी संख्या y माने हैं तो बड़ी संख्या आपका आंसर में क्या हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखेंगे बड़ी संख्या, बड़ी संख्या y बराबर अट्ठारह हुआ, लेकिन छोटी संख्या भी ज्ञात करना है। तो आप क्या करेंगे कि जहाँ समीकरण नंबर दो में क्या करेंगे, y की जगह पर अट्ठारह रख के हल करेंगे, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, लिखेंगे यहाँ पे कि समीकरण दो में y बराबर अट्ठारह रखने पर, ठीक है, लिख दिए आप। अब लिखने के बाद देखिए क्या करना है, आप समीकरण नंबर दो लिख लीजिए कि यक्स स्क्वायर बराबर कितना है, आठ वाई है ना। समीकरण दो देख लीजिए यहाँ पे आठ वाई है तो कितना लिखेंगे यहाँ पे आठ वाई लिखिएगा, और यहाँ पे यक्स स्क्वायर बराबर आठ गुणे वाई की जगह पर अट्ठारह रखना तो अट्ठारह, अट्ठारह का गुणा कर लीजिए। जब अट्ठारह का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस, यानी अट्ठारह आठ एक सौ चौवालीस। अब देखिए यहाँ से स्क्वायर हटाने के लिए क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्गमूल ले लीजिए, तो यक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, रूट में एक सौ चौवालीस हो जाएगा। तो यहाँ यक्स बराबर कितना हो जाएगा, एक सौ चौवालीस का वर्गमूल हो जाएगा बारह। तो इसका मतलब छोटी संख्या आपका क्या आएगा, तो आप आंसर यहाँ पे लिख लीजिएगा, ठीक है, यहाँ पे लिख दीजिएगा छोटी संख्या, छोटी संख्या यक्स बराबर बारह होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से आप आंसर बोर्ड के एग्जाम में कॉपी पे साफ सुथरा जैसे लगाएं इसी प्रकार से लगा के चले आइएगा, एक नंबर भी एग्जामिनर नहीं काटेगा, ठीक है। अब चलिए आपके सामने अगला नंबर का देखिए सवाल क्या है, देखिए ग है, और इसको एकदम इंपॉर्टेंट कर लीजिए, ठीक है। सत्ताईस फरवरी को हंड्रेड परसेंटेज सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा।
कि सिद्ध कीजिए कि किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती हैं। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल होता है और लगाने का तरीका भी बहुत सिंपल इसका है, ठीक है, बहुत ज़्यादा कठिन सवाल नहीं है। सिद्ध कीजिए किसी वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है, ठीक है। देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, आप ध्यान दीजिए, ठीक है। बहुत सिंपल सा सवाल, आपको बहुत सिंपल तरीका से समझाएंगे। देखिए पहले नंबर पे तो ये वृत्त है ना, यहाँ पे ग वाला सवाल है, ठीक है। अब प्रश्नोत्तर संख्या सिंपल तरीका से जैसे बताएं उसी तरह प्रश्नोत्तर संख्या आप कॉपी पे लिखते रहिएगा। यहाँ पे देखिए क्या है आपका, एक वृत्त इस प्रकार से बनाएंगे, ठीक। अब ये क्या होगा, वृत्त जब बना रहे थे केंद्र होगा, यहाँ पे क्या होगा दो बिंदु, मतलब इसको आपस में मिला दीजिएगा, ये क्या हो जाएगा, व्यास हो जाएगा, ठीक है। इस व्यास का नाम देना होगा तो आप दे दीजिएगा, यहाँ पे ए दे दीजिए, यहाँ पे क्या दीजिए, बी दे दीजिए। और यहाँ से स्पर्श करती हुई रेखाएं खींच लीजिएगा, स्पर्श करती हुई इस प्रकार से रेखा खींचिएगा और इस प्रकार से आप रेखा खींच लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए इसका नाम देना है तो आप नाम दे दीजिएगा। चलिए इसका यल दे देते हैं, इसका यम दे देते हैं और इसका पी दे देते हैं, यहाँ पे इसका क्यू दे देते हैं, ठीक है। इतना देने के बाद अब देखिए इस चित्र आप साफ सुथरा बनाइएगा बोर्ड के एग्जाम में। फिर इसके बाद यहाँ पे देखिए आप क्या लिखेंगे, माना, ठीक है, माना लिखेंगे। अब देखिए माना लिखना है तो क्या लिखेंगे, ए बी क्या है आपका, ए बी जो है ये ओ केंद्र मान लीजिएगा, ए बी वृत्त, वृत्त ए बी वृत्त का व्यास है, ठीक है, ए बी वृत्त का व्यास है, ठीक है, इतना मान लिए। अब माने मानने के बाद अब यहाँ पे लिख दीजिए दिया है, जब भी सिद्ध करने वाला सवाल रहता है तो यहाँ पे लिखिएगा दिया है, ठीक है। अब दिया है, क्या क्या दिया है, सवाल में कहा है ना कि वृत्त के किसी व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है, तो स्पर्श रेखा पहले दे दीजिए। देखिए स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा यल यम, यल यम वृत्त के बिंदु, वृत्त के बिंदु बी से तथा, ठीक है, पी क्यू तथा स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा पी क्यू, पी क्यू वृत्त के बिंदु कहाँ से जा रही, ए से होकर जाती है, जाती है, ठीक है। इतना चीज़ लिख लिए। अब देखिए जब इतना चीज़ आप लिखे हैं तो एक चीज़ यहाँ पे लिख लीजिएगा, चलिए आपको बाद में बताते हैं। देखिए आप क्या है कि दिया है, अब सिद्ध करना है, क्या लिखेंगे, सिद्ध करना है, यहाँ पे लिखिएगा सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। और जब सिद्ध करना है तो सिद्ध करने में क्या लिखेंगे आप, देखिए सिद्ध करने में यही देखिए क्या सिद्ध करना है, आप लिखा है कि व्यास के सिरों पर खींची गई स्पर्श रेखाएं समांतर होती है। इसका मतलब ये हुआ कि आपको जो सिद्ध करना है कि एल एम जो होता है समांतर सिद्ध करना है पी क्यू के, जो स्पर्श रेखा खींची जा रही है ये समांतर का चिन्ह होता है और यही सिद्ध करना है आपको। अब यहाँ पे लिखिएगा हल। अब देखिए हल जब लिखेंगे तो एक पॉइंट आपको पता होना चाहिए और वो पॉइंट देखिए क्या है, यहाँ पे लिख के बताते हैं। देखिए वृत्त की जो स्पर्श रेखा होती है, वृत्त की स्पर्श रेखाएं, स्पर्श रेखाएं वृत्त के बिंदु ना, वृत्त की स्पर्श रेखाएं स्पर्श बिंदु से खींची गई, ठीक है, बिंदु से खींची गई त्रिज्या उस पर लंब होता है। क्या होता है? उस पर लंब होता है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट एकदम है, ठीक है, लंब होता है। अब देखिए जब लंब होता है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जैसे ये वृत्त का जो स्पर्श रेखा है ये स्पर्श बिंदु होता है, उससे खींची गई जो त्रिज्या होता है इस पर लंब होता है। तो लंब का मतलब क्या होगा कि ये भी नब्बे अंश होगा, इधर भी ये नब्बे अंश ही होगा, ये इधर भी नब्बे अंश होगा, तो इस साइड भी ये क्या होगा आपका नब्बे अंश होगा। तो यहाँ पे अब देखिए क्या करना है कि आपको जब ये दोनों कोण आपस में बराबर है तो देखिए प्रत्येक कोण नब्बे नब्बे अंश को हो गया, तो अब प्रत्येक कोण को लिख लीजिए। क्या लिखेंगे कोण का नाम, तो कोण का नाम आप सभी को लिखना है, पता होगा कि देखिए क्या लिखेंगे, ओ बी एम बराबर नब्बे अंश, ठीक है, कोण ओ ए पी बराबर नब्बे अंश। जिस कोण की आवश्यकता वही कोण आप लिखेंगे। यहाँ से देख लीजिए, इस कोण के लिखे हैं, इधर से इस कोण को लिखे हैं, ठीक है। और देखिए दोनों कोण आपस में क्या है बराबर, तो इसका मतलब हुआ कि ओ बी एम बराबर होगा कोण ओ ए पी के। और जब ये दोनों बराबर है तो ये दोनों कोण हैं क्या, तो देखिए इसका मुंह इधर है और इसका मुंह इधर है, तो इसका मतलब एक दूसरे के अंतर पर मतलब एकांतर कोण है। ये क्या है आपके, इतना लिखिए आप। अब लिखिएगा चूंकि यह एकांतर कोण है, एकांतर कोण है, ठीक है, ये क्या है आपके एकांतर कोण। आप सभी इसलिए आप सभी को पता है कि यदि किसी भी दो रेखाओं में एकांतर कोण बराबर होता है तो उस समय वो दोनों रेखाएं क्या होती है, समांतर होती है। तो इसलिए आपको क्या हो जाएगा कि एल एम समांतर होगा पी क्यू, ठीक है। और यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था। और यहाँ पे लिख दीजिएगा इति सिद्धम, इति सिद्धम।
इति सिद्धा। तो इस प्रकार से आपको करना था। इस सवाल को एकदम एक दो बार प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा। इस सवाल हंड्रेड परसेंटेज आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा। सभी सवालों को आप जरूर ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल, ये भी इंपॉर्टेंट है। इस सवाल को भी एक दो बार प्रैक्टिस जरूर कर लीजिएगा कि सिद्ध कीजिए कि किसी बाह्य बिंदु से किसी वृत्त पर खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण स्पर्श बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण का संपूरक होता है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे हल करेंगे, बस आप देखते रहिए, आपको सवाल समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पे भी आपको क्या कहा है, वृत्त की बात कहा है तो पहले आप वृत्त खींचिएगा, ठीक है। देखिए जैसे कर रहे हैं उसी तरह कीजिएगा। ये आप एक वृत्त साफ सुथरा बनाइएगा, इसका ये क्या हो जाएगा, केंद्र हो जाएगा, ठीक है। अब कह रहा है कि खींची गई स्पर्श रेखाओं के बीच का कोण स्पर्श बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड द्वारा केंद्र पर आंतरिक कोण का संपूरक होता है। सिद्ध कीजिएगा किसी बाह्य बिंदु, बाह्य बिंदु मतलब यहाँ पे कोई एक बिंदु ले लीजिएगा, ये बाह्य बिंदु है, इससे दो स्पर्श रेखाएं इस प्रकार से खींच लीजिएगा, ठीक है। इस प्रकार से दो स्पर्श, देखिए ये स्पर्श रेखा है, स्पर्श रेखा खींच लीजिएगा। खींचने के बाद यहाँ से क्या कीजिएगा, इसको यहाँ से मिलाइएगा, इसको यहाँ से मिला लीजिएगा। मिलाने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ से आपको इसको भी मिला लेना है, ठीक है, इसको भी आपस में मिला लेना। और इसका बाह्य बिंदु को मान लीजिएगा पी है और नाम अपने मन से दे दीजिएगा। यहाँ पे आर मान लीजिए, यहाँ पे ओ मान लीजिए, यहाँ पे क्यू मान लीजिए, ठीक है। आप साफ सुथरा बोर्ड के एग्जाम बताइए बनाइएगा। देखिए फ्रेंड्स हम हाथ से बना रहे हैं, आप प्रकार प्रकार का प्रयोग करके एकदम गोल वृत्त बनाइएगा और स्केल का प्रयोग करके इसको अच्छे से खींच लीजिएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको ये चित्र जब बना लेंगे तो यहाँ पे आप लिखेंगे कि दिया है। जब ये वृत्त बना लेंगे ना, अब यही लिखेंगे दिया है, दिया है। अब देखिए जो इसमें आप बनाएं उसी को लिखना पड़ेगा। क्या लिखेंगे कि बाह्य बिंदु, ठीक है, बाह्य बिंदु पी से, पी से पी क्यू कामा, देखिए ये पी क्यू हुआ और यहाँ से P R, P Q comma P R, स्पर्श रेखाएं, स्पर्श रेखाएं खींची जो स्पर्श बिंदु, स्पर्श बिंदु, स्पर्श बिंदु क्यू कामा आर से जाती है, आर से होकर जाती है।
ठीक है, इतना लिख लिए। अब देखिए एक चीज अभी आप सिद्ध किए हैं, एक चीज क्या सिद्ध किए हैं कि जब पी क्यू और पी आर स्पर्श रेखा है, स्पर्श बिंदु से एक केंद्र से जो त्रिज्या खींची जाती है, यहाँ पे कितने अंश का कोण बनाती है, नब्बे अंश का कोण बनाती है, और यहाँ पे कितने अंश का कोण बनाती है, नब्बे अंश का कोण बनाती है। बनाती है कि नहीं बनाती है, तो ये बनाती है यहाँ पे, ठीक है। अब जब ये बनाती है तो देखिए आप इसको कैसे हल करेंगे, ठीक है। आपको जो सिद्ध करना है, पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि सिद्ध क्या करना है। तो यहाँ पर लिखिएगा कि सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। देखिए अब सिद्ध क्या करना है आपको, सिद्ध आपको करना है, चलिए ब्लैक पेन से ही लिख देते हैं कि कोण Q O R, Q O R plus सिद्ध करना है क्यू पी आर बराबर एक सौ अस्सी अंश। संपूरक का मतलब होता है कि एक सौ अस्सी अंश। और यहाँ पे देखिए आपसे कहा भी है कि केंद्र पर आंतरिक कोण का संपूरक होता है, ठीक है। देखिए ये हो गया, यानी कि आपको सिद्ध करना है कि क्यू ओ आर प्लस सिद्ध करना है कि क्यू पी आर, यानी इसका और इसका योग क्या है आपका एक सौ अस्सी अंश के बराबर है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आपको क्या करना है, देखिए अब क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हल, ठीक है। हल लिखने के बाद देखिए जैसे हल कर रहे हैं उस तरह थोड़ा सा आप ध्यान दीजिएगा कैसे हल कर रहे हैं। यहाँ पे लिखेंगे हल। हल लिखने के बाद अब देखिए क्या करेंगे कि ये दो त्रिभुज बन रहा है, यहाँ से एक त्रिभुज बन रहा है, ये त्रिभुज बन रहा है, तीन दोनों त्रिभुज में आप देखिए क्या है कि यहाँ से आपका जो बाह्य बिंदु से कोई स्पर्श रेखा खींची जाती है तो यह स्पर्श रेखाएं आपस में क्या होता है, बराबर होता है, ठीक है। तो इन दोनों त्रिभुज में चलिए चलते हैं, ठीक है। त्रिभुज पी ओ क्यू तथा त्रिभुज पी ओ आर में, ठीक है। जब इसमें आप चलेंगे अब देखिए क्या करना है, पहले इन दोनों त्रिभुज को, जैसे दो त्रिभुज है ना तो दोनों त्रिभुज नाम लीजिए, पहले इन दोनों त्रिभुज के क्या करेंगे, सम सर्वांगसम सिद्ध करेंगे, ठीक है। तो आप सर्वांगसम देखिए कैसे सिद्ध करते हैं आपको बताते हैं। यहाँ पे जब ध्यान देंगे आप तो यहाँ पे आपका बाह्य बिंदु से जो खींची गई स्पर्श रेखाएं होती हैं ये आपस में बराबर होती है, यानी ये बराबर ये होगा। तो इसका मतलब होगा कि लिखेंगे पी क्यू बराबर पी आर, पी क्यू बराबर पी पी आर, ठीक है। क्यों बराबर है, तो बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा, यहाँ पे लिख सकते हैं आप कि बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा, बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्श रेखा है, ठीक है, ये आपका भुजा है तो इसका मतलब ये क्या हुआ, आपका यस हो जाएगा। ठीक है, इसके बाद देखिए यहाँ पे ये क्या है, नब्बे अंश का कोण है ना, तो कोण दोनों त्रिभुज में कोण को दिखा दीजिए बराबर। तो देखिए जब कोण को दिखाएंगे तो कोण क्या हो जाएगा, P Q O, P Q O बराबर होगा कोण पी आर ओ। ठीक है, प्रत्येक लिख दीजिएगा, प्रत्येक नब्बे अंश लिख दीजिएगा। ठीक है, प्रत्येक क्या है आपके नब्बे अंश है, अभी ये सिद्ध करके आपको बताए हैं, प्रत्येक क्या है नब्बे अंश के हैं। और ये क्या है आपका कोण है ना, यानी कि ए है। ठीक, अब देखिए इसके अलावा क्या है कि ओ क्यू और ओ आर क्या है, त्रिज्या है ना, तो इन दोनों का आपस में क्या लिखेंगे, ओ क्यू बराबर ओ आर, ये क्या है आपका त्रिज्या है, वृत्त की त्रिज्या आपस में हमेशा बराबर होती है तो त्रिज्या है, और ये है क्या भुजा है, त्रिभुज की भुजा है, तो इसका मतलब क्या होगा, एस ए एस प्रमेय से कह दीजिएगा या आर एच एस प्रमेय कीजिएगा, इसलिए कि जब नब्बे अंश का कोण बनता है तो समकोण त्रिभुज हो जाता है, तो आर एच एस प्रमेय। तो देखिए यहाँ से आप क्या करेंगे, इसको क्या दिखा देंगे, चलिए नब्बे अंश का है तो आप क्या दिखा दीजिएगा, आर एच प्रमेय से या एस ए एस प्रमेय, चलिए एस ए एस प्रमेय से दिखा देते हैं। ठीक है, एस ए एस प्रमेय से। ठीक है, जब एस ए एस प्रमेय से दिखाएंगे तो त्रिभुज क्या हो जाएगा, पी ओ क्यू, ठीक है, सर्वांगसम होगा आपका किसके, त्रिभुज पी ओ आर के। ठीक है, दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो गए। अब जैसे ही दोनों त्रिभुज सर्वांगसम हो जाएंगे तो इसके कोण क्या हो जाता है आपस में बराबर, यानी कि ये कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा और ये वाला कोण इस कोण के बराबर हो जाएगा। इन कोणों का नाम लिख लेते हैं, चलिए यहाँ पे लिखते हैं त्रिभुज Q P O, Q P O बराबर कोण ओ पी आर और दूसरा कोण क्यू ओ पी बराबर आर ओ पी। ठीक है, ये बराबर हो गया। अब यहाँ पे देखिए कि दो त्रिभुज हैं। ठीक है, तो इस त्रिभुज में त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है, नब्बे अंश होता है ना। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का क्या हो जाता है, नब्बे अंश लेना है आपको, तो त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग नब्बे अंश लीजिए। तो अब त्रिभुज का नाम लिखिए पहले, चलिए त्रिभुज का नाम पी क्यू ओ। ठीक है, यहाँ लिखेंगे त्रिभुज पी क्यू ओ में। ठीक है, तो त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग एक सौ अस्सी तो लिखिए क्यू पी ओ प्लस कोण क्यू ओ पी प्लस कोण P Q O, P Q O बराबर एक सौ अस्सी अंश। त्रिभुज के तीनों अंतःकोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी अंश होता है। अब क्या करेंगे कि यहाँ पे कोण क्यू पी ओ प्लस कोण Q O P plus P Q O का मान कितना है, देखिए पी क्यू ओ इसका मान नब्बे है तो नब्बे कर लीजिएगा। यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे नब्बे बराबर एक सौ अस्सी अंश, कोण क्यू पी ओ प्लस कोण क्यू ओ पी बराबर नब्बे का पक्षांतर करेंगे तो एक सौ अस्सी माइनस नब्बे हो जाएगा, तो कोण क्यू पी ओ प्लस कोण क्यू ओ पी बराबर यहाँ पे नब्बे अंश हो जाएगा। इसको समीकरण नंबर चलिए एक मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, इसी तरह आप क्या कीजिएगा, चलिए आगे सवाल लगाते हैं, दूसरे त्रिभुज में लेके चलते हैं। चलिए यहाँ पे त्रिभुज ले लेते हैं, ठीक है। अब लिखेंगे त्रिभुज, देखिए त्रिभुज का नाम लेना तो कैसे लेंगे, इस त्रिभुज का नाम लेंगे पी आर ओ में, ठीक है। क्या लिखेंगे, पी आर ओ में, ठीक है। यहाँ लिखिएगा पी ओ आर में, ठीक है। अब यहाँ पे जब त्रिभुज पी ओ आर में चलते हैं तो चलिए इसके कोण को लिख लेते हैं। तो कोण ओ पी आर प्लस कोण पी आर ओ प्लस कोण आर ओ पी बराबर एक सौ अस्सी अंश होगा, ठीक है। ओ पी आर इस तरह रहने दीजिए, O P R plus P R O, तो पी आर ओ का मान कितना है, चलिए यहाँ पे दिखा देते पी आर ओ का मान, पी आर ओ का मान नब्बे अंश है ना, यहाँ पे नब्बे अंश रखिए, यहाँ पे हो गया नब्बे अंश प्लस आर ओ पी बराबर एक सौ अस्सी अंश, ठीक है। पक्षांतर कर लीजिएगा, कोण ओ पी आर प्लस कोण आर ओ पी बराबर एक सौ अस्सी माइनस नब्बे कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे हो जाएगा ओ पी आर प्लस कोण आर ओ पी बराबर घटा लीजिएगा नब्बे अंश हो जाएगा। ये समीकरण नंबर दो हो जाएगा। अब क्या करेंगे, समीकरण एक और दो को जोड़ लीजिएगा, समीकरण एक प्लस समीकरण दो, समीकरण एक और दो को जोड़ेंगे तो समीकरण नंबर एक क्या है आपका, तो देखिए ये समीकरण नंबर एक माने है ना, तो इसी को लिखेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखते हैं कोण क्यू पी ओ प्लस कोण क्यू ओ पी प्लस, अब इसको समीकरण नंबर दो है इसमें लिखिए, तो समीकरण नंबर दो को लिखते हैं ओ पी आर प्लस कोण आर ओ पी बराबर तो नब्बे प्लस कितना हो जाएगा नब्बे, दोनों पक्षों में नब्बे आया था ना, तो नब्बे प्लस नब्बे। अब एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, क्यू पी ओ, अब यहाँ पे ध्यान दीजिएगा क्यू पी ओ है कहाँ पे, एक चीज़ ध्यान दीजिए थोड़ा सा देखिए, क्यू पी ओ, देखिए क्यू पी ओ यानी ये कोण हुआ, यहाँ पे ये कोण हुआ, और देखिए यहाँ पे ये वाला कोण बीच में पी कहाँ पे आ रहा है, तो देखिए यहाँ पे पी आ रहा है, तो ओ पी आर। तो देखिए इन दोनों कोणों का योग करेंगे, इसलिए कि आप दोनों कोण आप सिद्ध किए थे यहाँ पे कि क्यू पी ओ और ओ पी आर दोनों आपस में बराबर है, तो दोनों कोण आपस में बराबर है तो ये दुगुना हो जाएगा लगभग, यानी कि आपस में जुट के क्या हो जाएगा दुगुना। तो आप इसको अब डायरेक्ट आप क्या लिख सकते हैं, इस कोण को आप डायरेक्ट लिख सकते हैं क्यू पी आर, यानी कि ये कोण ये कोण का योग कितना हो जाएगा क्यू पी आर हो जाएगा। तो पहले इन दोनों कोणों को एक जगह कर लेते हैं। देखिए क्यू P O plus O P R, ठीक है, प्लस इन दोनों कोणों को एक जगह कर लीजिए, क्यू ओ पी प्लस कोण आर ओ पी और नब्बे नब्बे एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। देखिए इस पूरे दो कोण के जगह पे हम सिर्फ ये पी का नाम आएगा ना यहाँ पे, तो यहाँ पे लिख लेते हैं कोण क्यू पी आर प्लस, इन दोनों कोणों के जगह पे देखिए, देखिए बीच में ओ आर है, ओ आर है, तो इसका और इसका योग की जगह पे क्या लिख सकते हैं, क्यू ओ आर लिख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखिएगा Q O R, Q O R बराबर एक सौ अस्सी अंश। और यही आपको क्या करना था, सिद्ध करना था कि संपूरक है या नहीं। ये संपूरक मतलब 180 अंश आ रहा है, संपूरक का मतलब होता है 180 अंश। तो देखिए आपको 180 अंश सिद्ध करना था, आया है कि नहीं आया। तो इस तरह आपको ये पूरा सवाल आप एक दो बार जरूर प्रैक्टिस कर लीजिएगा। ये आपके बोर्ड के एग्जाम में चार नंबर का सवाल आने वाला है, तो जैसे समझा है इसी तरह आप इसको लगाने का प्रयास जरूर कीजिएगा। एक बार सवाल को पूरा देख लीजिए और सवाल को एक जगह लिखने का प्रयास कर लीजिए, देख लीजिए एक बार पूरे सवाल को। इसके बाद आपको क्या करना है कि ये वाला स्टेप उतारिएगा। तो इस तरह इसको जरूर आप प्रैक्टिस कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है इंगिया वाला, कि एक थैले में तीन लाल और पांच काली गेंद है, इस थैले में से एक गेंद यादृच्छिकता निकाली जाती है, इसकी प्रायिकता क्या है कि गेंद लाल हो, और दूसरा पूछ रहा है कि लाल नहीं हो, ठीक है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सा सवाल ये है और बहुत छोटा सा सवाल ये है, ठीक है। देखिए यहाँ पे देखिए पहले नंबर तो कुल गेंद निकाल लीजिए कि कुल थैले में कितना गेंद है। तो थैले में कुल गेंद, थैले में कुल गेंद, कुल गेंद, इस सवाल को भी इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा। तो क्या हो जाएगा, लाल प्लस क्या हो जाएगा, लाल प्लस काला। तो देखिए अब लाल गेंद कितना है आपके पास तीन, काला कितना है पाँच, तो टोटल गेंद हो जाएगा पाँच तीन आठ। यहाँ पे प्रायिकता ज्ञात करना है। तो देखिए पहला सवाल आपसे पूछ रहा है प्रायिकता में लाल, लाल हो, पहला आपका क्या है सवाल में लाल हो। यहाँ पे प्रायिकता क्या हो जाएगा, प्रायिकता बराबर, ठीक है। तो आपका देखिए लाल लाल गेंद, लाल गेंद अपान कुल गेंद, कुल गेंद। अब देखिए यहाँ पे कितना है आपका लाल गेंद कितना है, तो लाल गेंद की संख्या तीन है तो अंश में तीन ले लीजिएगा, और कुल गेंदों की संख्या कितना आठ, तो इसका मतलब आठ में से तीन गेंद आपको लाल निकालना है। दूसरा सवाल देखिए आपका क्या पूछ रहा है यहाँ पे कि लाल नहीं हो, तो देखिए लाल गेंद नहीं है, लाल गेंद नहीं है, तो इसका मतलब कुल गेंद में से क्या करेंगे, कुल गेंद में से, कुल गेंद में से काला गेंद यदि आप निकालेंगे, आ, क्या लाल गेंद नहीं है ना, यहाँ से क्या निकालेंगे, लाल निकालेंगे, क्या निकालेंगे, लाल। तो कुल गेंद आपके पास कितना, आठ, आठ में से लाल गेंदों की संख्या तीन है तो तीन निकाल दीजिए, तो बचेगा कितना, पाँच। अब इसकी प्रायिकता ज्ञात करना है तो प्रायिकता, प्रायिकता क्या हो जाएगा, प्रायिकता हो जाएगा कि लाल गेंद नहीं है, लाल अंश में लिखिएगा लाल गेंद नहीं है अपान, अब लिखिएगा नीचे कुल गेंद, कुल गेंद। तो लाल गेंद नहीं है मतलब लाल गेंद की संख्या जो नहीं है पाँच है, टोटल पाँच, अपान कुल गेंद कितना आठ है, तो इसका आंसर ये हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, जैसे बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगा के चले आइएगा, ठीक है। ये सवाल इंपॉर्टेंट कर लीजिएगा, ये सवाल आपका आ सकता है, ठीक है। अगला सवाल देखिए आपके सामने, अगला नंबर का जो सवाल है च का देखिए, नीचे दिए हुए बंटन का माध्यक दिया है अट्ठाईस दशमलव पाँच है, यदि बारंबारताओं का योग दिया है साठ हो तो यक्स और वाई का मान ज्ञात कीजिए। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, देखिए इसमें क्या कीजिएगा आप कि पहले यहाँ पे लिखिएगा, जैसे बता रहे इसी तरह इस सवाल को हल कीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे वर्ग अंतराल है तो यहाँ पे लिखिएगा वर्ग अंतराल, वर्ग अंतराल, ठीक है। फिर यहाँ पे लिखिएगा बारंबारता, बारंबारता, ठीक है। अब इतना लिखने के बाद देखिए वर्ग अंतराल में कितना दिया है, जीरो से दस है, और दस से कितना है बीस है, और बीस से कितना है तीस है, ठीक है, तीस, ठीक है। तीस से चालीस, तीस से चालीस कर लीजिएगा, चालीस से कितना है पचास है, चालीस से पचास, पचास से साठ है, ठीक है। इस तरह कर लीजिएगा आप। फिर इसके बाद बारंबारता में जो दिया है लिख लीजिएगा। चलिए बारंबारता में जो है लिखते हैं, यहाँ पे पाँच है और यहाँ पे यक्स है, यहाँ पे बीस है, यहाँ पे पंद्रह है, यहाँ पे वाई है, यहाँ पे पाँच है। सही से लिखिएगा। लिखने के बाद आप क्या कीजिएगा कि इस तरह स्केल से इसको घेर लीजिएगा, ठीक है। देखिए इस प्रकार से आप क्या करेंगे, स्केल से इसको घेरेंगे और यहाँ से इसको थोड़ा सा अच्छे से खींच लीजिएगा, जैसे लगा रहे हैं इस तरह थोड़ा लगाने का प्रयास कीजिएगा, आप देखने में अच्छा लगेगा, ठीक है। अब क्या कीजिएगा कि यहाँ पे लिखिएगा, देखिए पहले नंबर आपको ये पता होना चाहिए कि सवाल में ज्ञात क्या करना है। पहले नंबर सवाल में देखिए आपको माध्यक ज्ञात करना है, तो माध्यक जब ज्ञात करना रहता है तो यहाँ पे आपको संचयी बारंबारता निकालना होता है। तो इस खाने में आप क्या करेंगे कि लिखेंगे संचयी बारंबारता, संचयी बारंबारता, ठीक है। अब ये संचयी बारंबारता इसमें लिख लिए, तो अब देखिए स्टेप बाय स्टेप आपको क्या करना है, ठीक है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिए, देखिए यहाँ पे संचयी बारंबारता में क्या होता है कि इसको ऐसे ही यहाँ पे पाँच है तो पाँच उतारेंगे, अब पाँच में यक्स जोड़ेंगे तो यहाँ पे कितना यक्स प्लस पाँच हो जाएगा। अब इसको इसमें देखिए, कहने का मतलब इसको जैसे कि तैसे यहाँ पे उतारते हैं, इसको इसमें जोड़ते हैं, जो आता है इसको इसमें, तो यक्स और बीस में पाँच जोड़ेंगे कितना होगा, प्लस पच्चीस हो जाएगा। इसको यहाँ पे उतारेंगे तो यक्स प्लस पच्चीस में पंद्रह जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चालीस होगा। इसको वाई में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स प्लस वाई प्लस चालीस हो जाएगा। इसको यहाँ पे जोड़ लीजिएगा तो कितना हो जाएगा, यक्स प्लस वाई प्लस चालीस और पाँच पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। इस तरह आप जोड़ने के बाद इस तरह लिखिएगा। अब यहाँ से एक चीना खींचिए इस तरह, ठीक है। फिर यहाँ से थोड़ा सा जगह दे के एक चीना और खींच लीजिएगा, जैसे बता रहे बस इस तरह आप एक बार देख लीजिए ध्यान से, ठीक है। अब क्या करेंगे कि पहले बारंबारताओं का योग मतलब सिग्मा एफ ज्ञात करेंगे, ठीक है। सिग्मा एफ करेंगे, एन का मान ज्ञात करेंगे ना, तो एन बराबर देखिए क्या होता है, मतलब बारंबारताओं का योग। तो देखिए यहाँ पे जोड़ेंगे तो सबको जोड़ लीजिएगा तो आपको जो यहाँ पे लास्ट में मिलता है ना, यही यहाँ पे योग आता है। तो यहाँ पे हो जाएगा यक्स प्लस वाई प्लस पैंतालीस, ठीक है। इतना कर लिया आप। अब देखिए इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि इसमें जब माध्यक ज्ञात करना रहता है तो आप एन बाई टू पहले ज्ञात कीजिएगा। पहले क्या ज्ञात करना है, एन बाई टू। एन का मान देखिए कितना दिया है, तो एन का मान सवाल में देखेंगे बारंबारताओं का योग कितना दिया है आपका, बारंबारताओं का योग साठ, यहाँ पे लिखेंगे साठ और बटा के दो, दो का भाग दीजिएगा कितना हो जाएगा आपका, तीस हो जाएगा, ठीक है। दो से कटाएंगे कितने बार में, तीस बार में। अब देखिए यहाँ पे अब जो संचयी बारंबारता होता है, यहाँ आपको क्या करना है कि जो तीस है तो इसमें देखेंगे कि तीस से बड़ी आ, मतलब कि तीस से छोटी संख्या क्या कौन सी है। यहाँ तीस से संख्या छोटी देखेंगे तो क्या है आपका, देखिए चालीस है और पच्चीस है, ठीक है। तो आप किसको घेरेंगे, तो चार, सॉरी दोस्तों यहाँ पे आपको तीस से बड़ा देखना रहता है ना, तो तीस से बड़ा देखेंगे तो चालीस होगा, लेकिन पच्चीस देखिए इसके तीस के पास में है, इसलिए पच्चीस में यक्स का मान कुछ भी आप जोड़ सकते हैं। तो आप क्या कीजिएगा कि इस वाले को घेरिएगा, किसको घेरेंगे, यक्स प्लस पच्चीस को घेरिएगा। अब क्यों घेरेंगे इसका भी देखिए रीजन आपको बताएं, फिर भी नहीं समझ में आ रहा तो तीस से बड़ा, तीस से छोटी बारंबारता संख्या एक देख लीजिएगा, तो तीस से छोटी जो बारंबारता है तो बीस में आ रहा है, इसे ही लीजिएगा, ठीक है। ये भी देख सकते हैं, या आप इसमें जो बताएं यह तरीका समझिएगा कि यक्स प्लस पच्चीस है ना, तो तीस से हल्का सा छोटा जो रहेगा उसे ही ले लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए आपको क्या करना है कि यहाँ पे एल वन का मान ये होता है, ये एल वन का मान होगा, ये एल टू का मान होगा, ये स्मॉल एफ का मान होगा, और इसके पहले वाला जो होता है कैपिटल एफ का मान लीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे इन सभी मानों को रख लीजिए, या देखिए एल वन का मान कितना मान है आप, बीस एल टू का मान कितना है आपके लिए? तीस, और स्मॉल एफ का मान कितना है? बीस, और कैपिटल एफ का मान कितना है? यक्स प्लस पाँच है, ठीक है। इतना मान आप जो माने यहाँ खाना में ना, एल वन का मान, एल टू का मान, स्मॉल एफ और कैपिटल एफ, यही आपको यहाँ पे लिखना है। अब यहाँ पे सवाल में देखिए कि एक चीज़ दिया है आपका कि माध्यक दिया है अट्ठाईस दशमलव पाँच और जबकि बारंबारताओं का योग दिया है साठ, तो आपको बारंबारताओं का योग यहाँ पे कितना आया है? यक्स प्लस, देखिए यहाँ पे यक्स प्लस वाई प्लस पैंतालीस बराबर कितना रखेंगे? साठ रखेंगे। यहाँ पे हो जाएगा यक्स प्लस वाई प्लस पैंतालीस को पक्षांतर कीजिए तो बराबर साठ माइनस पैंतालीस कर लीजिएगा। यहाँ पे होगा यक्स प्लस वाई बराबर साठ में से पैंतालीस घटाएंगे कितना होगा? पंद्रह होगा। और इसको समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा। क्या मानेंगे? समीकरण नंबर एक। अब देखिए यहाँ पे माध्यक बराबर फार्मूला क्या होता है, तो माध्यक बराबर फार्मूला होता है आपका माध्यक बराबर L one plus L two minus small L upon F कोष्ट में N by two minus capital F, ठीक है। ये फार्मूला होता है, ये सभी मान यहाँ पे रख लीजिए। और एक सवाल, सवाल में देखिए कि माध्यक का मान दिया है अट्ठाईस दशमलव पाँच, तो जहाँ पे माध्यक लिखा है वहाँ पे लिखिएगा अट्ठाईस दशमलव पाँच। एल वन का मान आपका कितना है? बीस है, तो बीस कीजिए। एल टू का मान तीस, तो तीस माइनस बीस अपान स्मॉल एफ का मान कितना है? बीस है, तो बीस कर लीजिए। एन का मान साठ बटा के दो माइनस कैपिटल एफ का मान यक्स प्लस वाई, तो यक्स प्लस पाँच है तो यक्स प्लस पाँच कोष्टक में रखिएगा, ठीक है, कोष्टक बना लीजिए। अब इसी को आपको हल करना है तो बीस को पहले पक्षांतर कर लीजिएगा, अट्ठाईस दशमलव पाँच माइनस बीस बराबर ये घटाएंगे तो दस बटा के बीस हो जाएगा, ये दूसरा देंगे तो कितना हो जाएगा? तीस माइनस एक्स, देखिए कोष्टक पर माइनस का चिन्ह अंदर का चिन्ह बदल जाएगा तो माइनस पाँच हो जाएगा। अब देखिए अट्ठाईस दशमलव पाँच में से घटाइएगा तो कितना हो जाएगा? पाँच दशमलव, ठीक है, आठ और दो में से, मतलब अट्ठाईस दशमलव पाँच में से बीस घटाएंगे तो आठ दशमलव पाँच होगा। देखिए जीरो से जीरो कट जाएगा, यहाँ पे एक बटा के दो होगा, यहाँ तीस में से पाँच घटेगा कितना हो जाएगा? पच्चीस और माइनस एक्स हो जाएगा। अब यहाँ से क्या करें, तिरिया गुणा दो का कर लीजिए, दो पाँच दस, दो आठ सोलह, एक सत्रह हो जाएगा, सत्रह दशमलव जीरो, यहाँ पे क्या हो जाएगा? पच्चीस माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। अब इसके बाद देखिए आपको क्या करना है, ठीक है, देखिए अब इसके बाद इसमें से क्या करेंगे कि आप पच्चीस को पक्षांतर कर लीजिएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? सत्रह माइनस पच्चीस हो जाएगा और बराबर माइनस एक्स हो जाएगा। अब घटा लीजिए तो कितना हो जाएगा? माइनस आठ, ठीक है, कितना होगा? आठ होगा और माइनस यक्स हो जाएगा, माइनस से माइनस कट जाएगा तो आठ बराबर यक्स हो जाएगा, यानी यक्स का मान आपको कितना मिला? यक्स का मान मिल गया आपको आठ, ठीक है। तो आपको यक्स का मान जब आठ मिल गया तो अब इस यक्स का मान क्या करेंगे, समीकरण नंबर जो एक माने हैं, ठीक है, यहाँ पे देख लीजिए समीकरण नंबर एक माने, इसी में रख के वाई का मान भी ज्ञात कर लेंगे। अब यहाँ लिखेंगे आप कि समीकरण एक में यक्स बराबर आठ रखने पर रखने पर, अब देखिए समीकरण नंबर जो एक आपका था तो यक्स प्लस वाई बराबर कितना था, पंद्रह, ये समीकरण नंबर एक था आपका। आप यदि सवाल लिख रहे होंगे तो आपको समीकरण ये माने होंगे, यक्स की जगह पर आठ रखना है प्लस वाई बराबर कितना है पंद्रह, तो वाई बराबर पंद्रह माइनस सात हो जाएगा, तो वाई बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ आठ है ना तो आठ ना रहेगा, यहाँ पे आठ रहेगा, देखिए कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। तो आपका आंसर ये हुआ। इसका मतलब लास्ट में आंसर आप लिखिएगा, इसलिए कि आपको यक्स और वाई का मान ही ज्ञात करना था। यक्स का मान आपका आठ आया और वाई का मान कितना हो जाएगा सात हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को पूरा आपको लगाना था, ठीक है। देखिए ये आपका पूरा सवाल था और इस तरह आपको पूरा यहाँ पे लास्ट तक आप इसको देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए इसी प्रकार से आपको पूरा सवाल डिटेल में आपको पूरा सवाल अच्छे से कराए हैं। आपको किसी भी सवाल में यदि डाउट होता है तो आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपके दूसरा नंबर का जितने भी क्वेश्चन थे, खंड थे, आपको बता चुके हैं। अब नेक्स्ट वीडियो कुछ समय के बाद लाएंगे, जिसके आगे का जो शेष सवाल आपका बच रहा है उन सवालों को भी साथ में आपको करा देंगे, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स थोड़ा सा आवाज़ में आपको प्रॉब्लम नज़र आई होगी, जिससे आपको पहले ही बता चुके हैं कि मेरे मेरी तबीयत थोड़ी सी ख़राब है, जिसके वजह से आवाज़ में थोड़ा सा प्रॉब्लम आपको सुनने में आ रहा होगा। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें।